समंदर के डकैतों अब तुम्हारी खैर नहीं। नौसेना ने अरब सागर में बढ़ाई निगरानी, दुश्मनों के मंसूबों पर फिरेगा पानी। पिछले कुछ हफ्तों में लाल सागर, अदन की खाड़ी और अरब सागर में अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग लेन से गुजरने वाले व्यापारिक जहाज़ों पर ड्रोन अटैक की घटनाओं में इजाफा हुआ है। लेकिन अब समंदर के डकैतों के मंसूबों पर पानी फेरने के लिए भारतीय नौसेना ने कमर कस ली है। भारतीय नौसेना ने अरब सागर में निगरानी और चौकसी बढ़ा दी है। नौसेना ने रविवार को एक बयान में कहा है कि समुद्री सुरक्षा अभियान चलाने और किसी भी घटना की स्थिति में व्यापारिक जहाज़ों की मदद करने के लिए विध्वंसक और फ्रिगेट वाले नौसेना कार्य समूहों को तैनात किया गया है। नौसेना ने कहा कि वह हिंद महासागर में नए सुरक्षा खतरों की जाँच के लिए तटरक्षक बल के साथ मिलकर काम कर रही है। अधिकारियों ने कहा कि नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने अरब सागर क्षेत्र में सुरक्षा बढ़ाने के लिए हर संभव कार्रवाई करने के निर्देश जारी किए। अधिकारियों के अनुसार भारतीय नौसेना प्रमुख ने क्षेत्र में किसी भी संदिग्ध गतिविधि पर कड़ी नजर रखने को कहा है, जहां हाल ही में व्यापारिक जहाजों पर हमले की घटनाएँ देखी गई हैं। अरब सागर में वाणिज्यिक जहाजों पर बढ़ते हमलों के मद्देनजर नौसेना ने निगरानी के लिए लंबी दूरी के पी आठ आई गश्ती विमान और युद्धपोत इंस मोरमुगाओ, इंस कोच्चि और इंस कोलकाता को तैनात किया है। भारतीय नौसेना की ओर से पूरी स्थिति पर बारीकी से नजर रखी जा रही है। सख्त हुई समंदर की पहरेदारी। भारतीय नौसेना ने अरब सागर के मध्य और उत्तरी हिस्सों में समुद्री निगरानी प्रयासों को बढ़ा दिया है। यह लाल सागर, अदन की खाड़ी और मध्य उत्तरी अरब सागर में अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग लेन से गुजरने वाले व्यापारिक जहाजों पर हमलों की बढ़ती घटनाओं के बीच आया है। समुद्री सुरक्षा अभियान चलाने और किसी भी घटना की स्थिति में व्यापारिक जहाजों को सहायता प्रदान करने के लिए विध्वंसक और फ्रिगेट वाले कार्य समूहों को भी तैनात किया गया है। पिछले कुछ हफ्तों में लाल सागर, अदन की खाड़ी और मध्य और उत्तरी अरब सागर में अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग लेन से गुजरने वाले व्यापारिक जहाजों पर समुद्री सुरक्षा घटनाएँ बढ़ी हैं। इजराइल हमास युद्ध के बीच यमन के लाल सागर, अरब सागर और अदन की खाड़ी में ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों की ओर से विभिन्न वाणिज्यिक जहाजों को निशाना बनाया गया है। क्यों एक्शन में है नेवी?
दरअसल कुछ समय पहले भारतीय तट से लगभग 700 समुद्री मील दूर एमवी रुएन पर समुद्री डकैती की घटना सामने आई है और इसके बाद पोरबंदर से लगभग 220 समुद्री मील अरब सागर में एमवी केम प्लूटो पर ड्रोन से हमला हुआ था। जिस समय यह हमला हुआ उस समय इस जहाज में 21 भारतीय और वियतनाम का एक नागरिक सवार था। इन घटनाओं के बाद भारतीय नौसेना ने अदन की खाड़ी क्षेत्र में समुद्री डकैती को रोकने के प्रयासों को बढ़ाने की दिशा में इस इलाके में एक और स्वदेशी निर्देशित मिसाइल विध्वंसक पोत तैनात कर दिया था। हूती विद्रोहियों का टेरर। इजरायल की ओर से हमास के खिलाफ छेड़े गए युद्ध के विरोध में ईरान समर्थित हूती विद्रोही पहले लाल सागर से होकर जाने वाले इजरायली जहाज़ों को निशाना बना रहे थे, लेकिन बाद इन हूती विद्रोहियों ने लाल सागर में कई व्यापारिक जहाज़ों को भी अपना निशाना बनाया था, जिस वजह से व्यापारिक जहाज़ों को रूट बदलने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है।